नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं creatinine के बारे में। उसे समझने की कोशिश करेंगे, क्यों बढ़ता है वो समझने की कोशिश करेंगे और इसके बढ़ते हुए लेवल के क्या मायने होते हैं इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो creatinine हमें बढ़ता हुआ देखने को मिलता है एक kidney failure पेशेंट में। अब किडनी जो खराब होती है वो कभी भी अपने आप खराब नहीं होती, उसके पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है जिसकी वजह से किडनी खराब होती है। और जैसे जैसे किडनी खराब होगी तो किडनी के काम करने की क्षमता डाउन होती चली जाती है। और हम सब जानते हैं कि हमारी बॉडी में किडनी का काम है वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर निकालना, चाहे वो creatinine हो, चाहे वो यूरिया हो, चाहे वो एक्स्ट्रा पानी हो, चाहे वो एक्स्ट्रा सॉल्ट हो, जो भी चीज़ एक्स्ट्रा है उसे बॉडी से बाहर निकालने का काम हमारी किडनी करती है। तो अगर आपकी किडनी बीपी से ख़राब हो रही है, शुगर से ख़राब हो रही है, आईजीए नेफ्रोपैथी है, पॉलीसिस्टिक किडनी है, किसी भी कारण से अगर आपकी किडनी खराब होनी शुरू होती है तो हम एक चीज़ देखते हैं कि बॉडी में जो वेस्ट मटेरियल बन रहा है यानी creatinine, यूरिया जो बनता है वो निकल नहीं पाता। ऐसा नहीं होता कि kidney failure पेशेंट में बॉडी में creatinine बनना शुरू हो जाता है, वो अलग से नहीं बन रहा होता। एक kidney failure पेशेंट की बॉडी में और एक हेल्दी इंडिविजुअल की बॉडी में creatinine सेम मात्रा में बनता है और यूरिया भी ऑलमोस्ट सेम मात्रा में बनता है। बस फर्क यह है कि किडनी उसको बाहर नहीं निकाल पा रही, पहली चीज़। अब जब हमारी किडनी खराब होनी शुरू होती है तो हम उसे कैसे चेक करते हैं कि कितनी परसेंट वो खराब हो गई, कितना अच्छा वो काम कर रही है, कितना वो खराब काम कर रही है। तो आपको अपना एग्जाम्पल लेना है। मान लो कि आप किचन में काम करते हो, अगर आप देखते हो कि किचन में दो तीन दिन से बर्तन नहीं धुले तो हम आइडिया लगा सकते हैं ना कि अगर बर्तन इतने सारे इकट्ठे हो रहे हैं, जो काम धुलाई वाला काम है, बर्तन धोने का काम है, वो नहीं हो पा रहा, उसको करने वाला इंसान यानी आप या फिर आपकी काम वाली वो नहीं आ रही। तो हमने क्या किया, हमने बर्तन देख के आपके काम करने या ना करने का आइडिया लगा लिया। हम एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लो कि आप एक सरकारी ऑफिस में काम करते हो और आपकी टेबल पे बहुत सारी फाइलें इकट्ठी हो रही हैं। अब अगर फाइलें आपकी इकट्ठी हो रही हैं तो दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप छुट्टी पर हो या फिर आपकी काम करने की स्पीड कम है, इसी वजह से जो आपका काम है वो एक्युमुलेट होता जा रहा है। हमने फाइल को देखकर आपके काम करने की क्षमता का आइडिया लगा लिया। बस हम सेम ये अपनी ह्यूमन बॉडी के अंदर भी करते हैं। अगर किडनी कम काम कर रही है तो क्या होगा कि creatinine और यूरिया बॉडी में इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो हमने उसका आइडिया लगा लिया। तो अब हम समझ गए कि creatinine हमारी बॉडी में क्यों बढ़ता है, यूरिया क्यों बढ़ता है। अब जो kidney failure के पेशेंट हैं, सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, जब वो ट्रीटमेंट शुरू करते हैं kidney failure का, तो उनका फोकस कभी भी किडनी पर नहीं होता। उनका सारा का सारा फोकस होता है कि creatinine के ऊपर, कि मेरा creatinine बढ़ रहा है, मेरा creatinine कम क्यों नहीं हो रहा, इस चीज़ पे फोकस चला जाता है। और वही सबसे बड़ी गलती होती है kidney failure के ट्रीटमेंट में, क्योंकि जो creatinine का बढ़ना, यूरिया का बढ़ना, वो एक इंडिकेटर है, वो एक निशानी है कि आपकी किडनी कैसा काम कर रही है।
मगर creatinine को डाउन करना और यूरिया को डाउन करने से क्या क्या हमारी किडनी ठीक हो रही है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि creatinine तो हर किसी की बॉडी में बन रहा है। अब creatinine को डाउन करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका ये है कि आप अपनी बॉडी में creatinine बनने ही कम दो। जैसे मैंने आपको पहले एग्जांपल दिया था, मान लो कि आपकी काम वाली नहीं आ रही, तो आप क्या करते हो, आप बर्तन कम निकालते हो। अगर आपने बर्तन कम निकाले तो आपके बर्तन कम इकट्ठे होंगे किचन के अंदर और आप सोचोगे काम वाली आ रही है। दूसरा एग्जाम्पल में हम चलते हैं, अगर मान लो कि आपने फाइल का लोड ही कम है, आपके ऑफिस में ज़्यादा काम ही नहीं हो रहा आज की डेट में, तो क्या होगा, आपकी जो स्पीड है वो फास्ट नज़र आएगी। यही गलती करते हैं kidney failure के पेशेंट, वो क्या करते हैं, अपने खाने पीने को बहुत ज़्यादा टाइट कर लेते हैं, क्योंकि creatinine जो है वो हमारी मसल्स में बनता है। अगर आप खाना पीना बहुत कम कर देते हो, प्रोटीन नहीं खा रहे, घिया तोरी टिंडा उबाल के ले रहे हो, तो आपकी बॉडी में बेसिकली खाना जा ही नहीं रहा, आप वेट लूज कर रहे हो। अगर आप अपनी बॉडी से पाँच किलो वजन कम करते हो तो creatinine का एक पॉइंट कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो creatinine बन रहा था वो आपकी मसल्स में बन रहा था, अब आपकी जो मसल्स हैं वो कम हो गई तो creatinine भी एक पॉइंट नीचे चला गया। बट यहाँ पर किडनी ठीक नहीं हो रही। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यहाँ पे हमने creatinine डाउन तो किया, मगर हमने किडनी की फंक्शनिंग को सुधार के नहीं किया, हमने बीपी कंट्रोल नहीं किया, हमने शुगर कंट्रोल नहीं किया, जिसकी वजह से किडनी को नुकसान हो रहा था उस चीज़ को नहीं हटाया, बस खाना पीना रोक कर वेट लूज कर कर हमने creatinine को डाउन कर दिया। ये सबसे बड़ी गलतियां एक kidney failure का पेशेंट अपनी लाइफ में कर सकता है। क्यों इसको इतनी बड़ी गलती कह रहा हूँ, उसको समझने की भी आप कोशिश करना। kidney failure पेशेंट की कोई भी कंडीशन हो ना, तो उसके बाद उसके पास दो लाइफ लाइन्स होती हैं, पहला है dialysis, दूसरा है ट्रांसप्लांट का। अगर कोई भी kidney failure का पेशेंट, किडनी पूरी खराब हो जाती है और पेशेंट बहुत ज़्यादा वीक है, तो उस पेशेंट के अंदर हमें को-, दो कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है। एक तो उसका ब्लड बहुत कम हो जाता है, बॉडी में dialysis करने की कोई ताकत नहीं रहती और ट्रांसप्लांट की भी चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। तो अगर हम अपना खाना पीना रोक के creatinine को ही सिर्फ डाउन कर रहे हैं, किडनी पे काम नहीं कर रहे, तो हमें ये कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है कि पेशेंट के पास जो दो लाइफ लाइन थी वो ख़त्म हो जाती है। अब खुद सोचने की कोशिश करो कि अगर आपकी बॉडी में किडनी कम भी काम कर रही है ना, तो उसे खाना चाहिए। आपका हार्ट पंप कर रहा है तो उसे भी खाना चाहिए। आपका ब्रेन काम कर पा रहा है, आप देख पा रहे हो, सोच पा रहे हो, उसको भी खाना चाहिए। अगर जब आप खाना कम खाना शुरू करते हो तो आपका ब्रेन थकना शुरू करता है, आपका हार्ट भी वीक होना स्टार्ट करता है, आपकी किडनी की भी एफिकेसी डाउन होनी शुरू हो जाती है। शुरू में creatinine लेवल डाउन ज़रूर हुआ, बट वो डाउन कंटिन्यूसली नहीं होता रहता। वो डाउन होने के बाद, एक दो पॉइंट डाउन होने के बाद वो वहाँ पर रुक जाता है और उसके बाद सडनली तेज़ी से बढ़ना शुरू कर देता है। अब वो creatinine पहले से भी बढ़ गया, बट अब कमज़ोरी भी साथ में दे गया। तो पेशेंट की जो कंडीशन होती है वो किसी लायक नहीं रह जाती कि, कि पेशेंट पर हम कुछ सही तरीके से उसका ट्रीटमेंट कर पाएँ। तो सबसे बड़ी गलती kidney failure का पेशेंट यही करता है, क्योंकि वो creatinine को नहीं समझता। आपने कभी भी creatinine का इलाज नहीं करना, आपने जब भी इलाज करना है वो करना है kidney का। अब चलते हैं कि अगर हमने creatinine को डाउन करना ही है तो उसको हम कैसे कर सकते हैं। तो आपको अपने आप से कुछ सवाल पूछने हैं। पहला सवाल ये पूछो कि आपकी kidney क्यों खराब हुई। अक्सर हम बताते हैं आपको जब आप आते हैं, मगर फिर भी आज एक हम कोशिश करेंगे कि आप खुद से ही सवाल करके देखो कि आपकी kidney क्यों खराब हुई। मैं आपकी इसमें हेल्प करता हूँ। अगर आपने अल्ट्रासाउंड करवाया हुआ है, अल्ट्रासाउंड के अंदर दिखा रहे हैं कि आपकी kidney छोटी हो गई है, दोनों kidney लेफ्ट और राइट दोनों kidney छोटी हो गई है, तो आप देखो कि आपका बीपी हाई रहता था, रहता है या नहीं। अगर बीपी आपका पहले हाई रहता था और आज भी आपका हाई है, तो आप creatinine को डाउन कर भी लोगे वो टिक नहीं पाएगा। क्यों? kidney और छोटी होगी और उसकी फंक्शन डाउन होगी, फिर creatinine बढ़ेगा। ठीक है। अब दूसरे केस के अंदर अगर आपको की kidney का नॉर्मल साइज है और आप डायबिटिक हो, तो खुद से पूछ के देखो कि आपकी डायबिटीज़ की वजह से कहीं आपकी kidney खराब तो नहीं हुई, क्योंकि आपने खाने पीने में परहेज नहीं किया, मेडिसिन टाइम पे नहीं ली। अगर ये फैक्टर आपको देखने को मिलता है तो 80% केसेस में मेरी बात सही निकलेगी, क्योंकि बीपी और शुगर 80% कारण होता है kidney failure के पीछे। अगर जितने भी पेशेंट आ रहे हैं, मान लो 100 पेशेंट आते हैं, उनमें 80% जो पेशेंट होंगे ना वो सिर्फ बीपी और शुगर की वजह से खराब kidney वाले ही होंगे। अगर बीपी आपका आज की डेट में बढ़ा हुआ है, शुगर आपकी आज की डेट में बढ़ी हुई है, तो क्या kidney आपकी लंबे टाइम चल पाएगी? खुद से पूछ के देखो, मेरी ज़रूरत ही नहीं है इसके अंदर। अगर आपके अंदर आंसर ये आ रहा है कि आपने गलती कर रहे हो, तो बस उस गलती को छोड़ने की ज़रूरत है, क्योंकि बॉडी के पास खुद की भी पावर होती है चीज़ों को बदल लेने की। तो पहला काम हम क्या करेंगे कि जिसकी वजह से हमारी kidney को ज़रा सा भी नुकसान हुआ है ना, ज़रा सा भी, उसको बॉडी से बाहर निकाल के ख़त्म करेंगे। अगर निकाल नहीं सकते तो उसे पूरी तरह से कंट्रोल करेंगे। तो बीपी हम सब जानते हैं नॉर्मल कितना होता है, वो होता है 120/80। जो नीचे वाला है ना, आपने उस पर फोकस करना है। सारे के सारे पेशेंट ऊपर वाले पे फोकस करते हैं कि मेरे ऊपर वाला 160 आ रहा है, 170 आ रहा है, 150 आ रहा है। आप नीचे वाले पे फोकस करो कि नीचे वाला जो है वो 70 और 80 की रेंज में रहना चाहिए, ना कि वो 80 या फिर 90 की रेंज में या फिर 90 100 की रेंज में। अगर बीपी को नीचे वाले को आप कंट्रोल कर लेते हो ना, तो ऊपर वाला अपने आप नीचे आ जाता है। अब इसके लिए हो सकता है कि आपको मेडिसिन बढ़ानी पड़े, हो सकता है कि खाने में नमक कम करना पड़े, मगर अगर बीपी आपका कंट्रोल में आ जाता है तो आज की तारीख के बाद खुद से पूछना कि आपकी kidney को बीपी से नुकसान होगा? नहीं होगा। यही हमें चाहिए, क्योंकि जैसे ही आपका बीपी कंट्रोल में आया तो और नुकसान होना बंद हुआ। जब और नुकसान होना बंद हुआ तो फायदा ये हुआ कि हमारा creatinine लेवल बढ़ना बंद हो गया।
वो स्टेबल हो गया है, डाउन नहीं हुआ अभी। मैं खुद कह रहा हूँ अभी डाउन नहीं हुआ है। इसी तरह से अगर हम डायबिटीज़ में, शुगर में आपकी शुगर कंट्रोल कर देते हैं तो शुगर की वजह से किडनी को और नुकसान होना बंद हो जाता है और हमारा जो creatinine लेवल है वो स्टेबल हो जाता है। मगर हमने यहाँ पर बात करी स्टेबिलिटी की। अब हमने यहाँ पर क्या करना होता है, अब हमने किडनी की फंक्शनिंग बढ़ानी होती है। अब किडनी की फंक्शनिंग बढ़ाना है हमने, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमने क्या किया, पहले बीपी और शुगर कंट्रोल करके एक एनवायरनमेंट तैयार कर दिया जहाँ पे किडनी को नुकसान नहीं हो रहा। अब हम क्या करते हैं, किडनी को थोड़ा सा मेडिसिनल से, मेडिसिन से हम पुश करते हैं कि किडनी अपनी फंक्शंस को बढ़ाए। क्योंकि किडनी के अंदर अगर हम झाँक के देखें, उसे हम दो हिस्सों में काटें बीच में, तो हम उसमें दो टाइप के नुकसान देखते हैं। जब हम किडनी की बायोप्सी करते हैं तो दो टाइप के नुकसान उसमें नोटिस करते हैं। एक होता है कि टिश्यू सड़ गया, मर गया, खत्म, जीरो, उसकी कोई चांस नहीं है ठीक होने के। बट कुछ टिश्यू ऐसा होता है जो स्वेल्ड होता है, उसमें इन्फ्लेमेशन होती है क्योंकि साथ वाला मरा हुआ है। तो अगर हम उस जो बीमार टिश्यू है जो काम नहीं कर पा रहा, you know inflammation की वजह से, सूजन की वजह से, उसको काम पर ले आते हैं तो किडनी की जो फंक्शनिंग है उसमें हमें सुधार देखने को मिल जाता है। अब किडनी की जब फंक्शनिंग सुधरती है तो creatinine पहले से ज़्यादा बाहर जाता है, यूरिया पहले से ज़्यादा बाहर जाता है और creatinine लेवल और यूरिया लेवल हमें डाउन होते हुए देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर खाना बंद करने की ज़रूरत नहीं होती। कुछ चीज़ों का परहेज़ रखा जाता है, जैसे चाय का, चाय कॉफ़ी बंद करवा दूंगा। क्यों बंद करवा दूंगा? क्योंकि चाय कॉफ़ी जो भी लेता है उसकी बॉडी में हम एक टेक्निकल दिक्कत देखते हैं कि उनकी हीमोग्लोबिन कभी भी अच्छे लेवल्स पे नहीं रहते। नॉर्मल इंसान के अंदर भी, मैं kidney failure पेशेंट की बात नहीं कर रहा, जो भी चाय का कॉफ़ी का इंटेक ज़्यादा करता है उसमें हीमोग्लोबिन लो मिलता है। अब हीमोग्लोबिन लो की दिक्कत तो kidney failure पेशेंट में भी है, अगर उसको हम चाय पिलाएंगे तो उसका खून और कम रहता है, पहली दिक्कत। चाय कॉफ़ी पीने से हीमोग्लोबिन कम इसलिए रहता है क्योंकि वो हमारी बॉडी में जो विटामिन मिनरल्स जा रहे हैं उसकी एब्जॉर्प्शन में हिंड्रेंस पैदा करता है। यानी एब्जॉर्प्शन में हिंड्रेंस मतलब वो अगर वो विटामिन मिनरल्स में कर रहा है तो वो मेडिसिन में भी कर सकता है। तो हमने क्या कर रखा है, बाय डिफॉल्ट सारे पेशेंट का हमने बंद करवा रखा है। क्या हमने बंद करवा रखा है? चाय और कॉफ़ी। अगर आप मेरे पास आ रहे हो तो ये माइंड सेटअप कर कर आना। दूसरी हम चीज़ जो बंद करवाते हैं वो है गुड़। गुड़ जो है उसमें पोटेशियम हाई होता है और हर साल सर्दी में एक ना एक पेशेंट ऐसा ज़रूर होता है जो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता, गुड़ या फिर गुड़ की बनी हुई रेवड़ी गज्जक खाता है और उसको dialysis पे जाना पड़ता है। तो इसी वजह से, क्योंकि वो बहुत रिस्की है, हाई पोटेशियम है, इसको उसको हम पूरी तरह से बंद करवा देते हैं। और हम चीज़ जो मेनली बंद करवाते हैं इंपॉर्टेंटली वो है खट्टी चीज़ें। अब खट्टी चीज़ें यानी आम है, संतरा है, मौसमी है, कीनू है, कोई भी खट्टा फल हम बंद करवा देते हैं। तो आपने अपने पेशेंट को वही फ्रूट्स देने होते हैं जो कच्चे में कसेले होते हैं, पकने पे मीठे हो जाते हैं, जैसे पपीता कभी कच्चा खाया है, कसेला सा होता है, अमरूद खाया कसेला सा होता है, पकने पे मीठा हो जाता है। इसके बाद शरीफा अभी मार्केट में बहुत आया हुआ है। शरीफा कभी कच्चे में खाओ, कभी कच्चा हाथ लगाओ तो फीका फीका सा होता है, बट पकने में बहुत मीठा हो जाता है। तो ऐसे फल जो कच्चे में कसेले होते हैं, पकने पे मीठे होते हैं, आप अपने पेशेंट को दे सकते हो। मगर कोई भी ऐसा फल जो कच्चे में खट्टा है, पकने पे मीठा होता है, वो पूरी तरह से मना है। अगर आप देते हो तो अपने रिस्क पे दे रहे हो, आप कंप्लेंट नहीं कर सकते, क्योंकि हम हर kidney failure पेशेंट को बॉडी के अंदर एसिड को कंट्रोल करने के लिए एक मेडिसिन दे रहे होते हैं जिसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। इसको आप अलग-अलग नामों से जानते हो, नोडोसिस, सबोसिस, सोडा फेक, सोडा मिंट, बहुत सारे नामों से आती है, बट उसका जो सॉल्ट है वो है सोडियम बाइकार्बोनेट, जो कि बेकिंग सोडा होती है। अब बेकिंग सोडा वही जैसे ढोकला बनता है, जिससे हमारी इडली विडली में भी हम इस्तेमाल करते हैं। ये हम क्यों दे रहे हैं पेशेंट को, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो। आप अपनी कोई पुरानी रिपोर्ट हो यूरिन की, वो निकाल लो। उस यूरिन की रिपोर्ट में आप पीएच देखो, क्या लिखा होता है, एसिडिक, यानी आप अपनी बॉडी में बनने वाले एसिड को अपनी किडनी के थ्रू बाहर निकाल रहे होते हो। अब अगर आपकी किडनी खराब हो रही है, ये एसिड कम निकल पाता है, अगर वो बॉडी से कम निकल पा रहा है तो कहाँ इकट्ठा हो रहा है, वो ब्लड में इकट्ठा हो रहा है। किसके साथ, क्रिएटिनिन और यूरिया के साथ, जो कि नॉर्मली केएफटी रिपोर्ट में हम बात नहीं करते। मैक्सिमम जितनी भी है 99% जो हम रिपोर्ट्स करवाते हैं उसमें ब्लड की एसिडिटी के बारे में हम बात नहीं कर रहे होते। मगर अगर ये एसिड इकट्ठा हो रहा है तो फ़ायदा तो करेगा नहीं, किसी न किसी टाइप का नुकसान करेगा। वो नुकसान पहुंचाता है किडनी को, यानी बॉडी में जो एक्यूमुलेट एसिड है जिसको हम नहीं निकाल पा रहे, वो किडनी को और स्पीड से नुकसान करता है। इसलिए अगर आपको creatinine level 1 टू 4 बहुत धीरे धीरे बढ़ेगा, you know 1 से 2 जा रहा है, साल ले लिया, 2 साल ले लिया, 3 साल ले लिया, 2 से 3 जा रहा है तो और टाइम ले रहा है। पर जैसे ही वो 4 को क्रॉस करता है क्रिएटिनिन का लेवल, तो 4 टू 5 आप देखोगे हफ्ते भर में आ गया, हद से महीने भर में आ गया, 5 टू 6 और छोटे टाइम में, 6 टू 7 और छोटे टाइम में, यानी किडनी की जो डिटोरेशन है वो स्पीड बहुत फास्ट हो जाती है। यहाँ पर क्यों खराब हो रही है? क्योंकि बॉडी में एक कंडीशन तैयार हो रही है जिसका नाम है मेटाबॉलिक एसिडोसिस। इसी वजह से सारे के सारे kidney failure पेशेंट को हम बेकिंग सोडा की टैबलेट देते हैं कि वो न्यूट्रलाइज हो जाए। अब सोचो ऐसे पेशेंट को जहां पर हम सोडा की टैबलेट दे रहे हैं और वो खट्टे फल खा रहा है, नींबू खा रहा है, आम खा रहा है, संतरा खा रहा है, मौसमी खा रहा है कि इसमें विटामिन सी मिल रहा है, मेडिसिन का काम तो वहीं खत्म हो जाएगा उस फ्रूट को न्यूट्रलाइज करने में, ब्लड तक वो पहुंच ही नहीं पाएगी। और अगर ब्लड तक नहीं पहुंची तो आप लेके चलो कि किडनी बहुत स्पीड से खराब होगी ही होगी। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप kidney failure के पेशेंट हो तो आज के तारीख के बाद आप अपने क्रिएटिनिन पे काम करना बंद करो, उसे देखना बंद करो, उसे नज़र में रखो, बट काम अपनी किडनी पे करो। अगर आप इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर जाते हो इस वीडियो के थ्रू, अगर एक परसेंट पेशेंट जो देख रहे हैं इसको वो अपने पे काम करना शुरू करते हैं तो बहुत बड़ा सुधार पेशेंट को देखने को मिल जाता है। क्योंकि यही बेसिक्स हमें पढ़ाए जाते हैं बट हम इसको कन्वे नहीं कर पाते। नॉर्मल अगर आप मेरे पास भी आओगे तो मेरे पास भी आपके पास जो आप और हमें टाइम मिलता है वो पाँच मिनट का मिलता है। उस टाइम में इतनी सारी बातें आपके साथ करना इम्पॉसिबल सा होता है। तो ये वीडियो के थ्रू मैं चाहता हूँ कि जो मेरे पास नॉलेज है मैं आपके साथ शेयर करूँ। अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक है जो आप चाहते हो, पर्सनल लेवल पर चाहते हो कि हम उसको डिस्कस करें, जो मेरी वीडियोस में ना हो, उसको आप कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हो। मगर जाने से पहले मैं आपको कुछ रिपोर्ट से भी दिखाना चाहता हूँ कि आप उनको देखकर इसको वीडियो को हम एंड करते हैं।